सो हे गाइस, आज की ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी का दिल से दिल से दिल से स्वागत है। तो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है गाइस, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं faug game के बारे में। काफ़ी सारे लोग इसको गेम के बारे में ट्रोल कर रहे हैं, इस गेम को बेकार कह रहे हैं और लिटरली क्या इसकी सच्चाई है आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। और क्या ये गेम आपको खेलना भी चाहिए या नहीं, और क्या ये पबजी के कंपैरिजन का है भी या नहीं, पबजी को टक्कर दे भी पाता है या नहीं, ये सारी की सारी चीज़ें आज की वीडियो में मैं आपको क्लियर करके बता ही दूंगा। और मैं गारंटी देता हूँ कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद में आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा इस गेम को लेके। तो इसलिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हमारे आज के अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो faug game है हमारे रिपब्लिक डे को ही लॉन्च हो गया है और ये काफ़ी जल्दी लॉन्च हो गया है। अगर रिपब्लिक डे नहीं होता तो इसे लॉन्च होने में और भी टाइम लगने वाला था, लेकिन रिपब्लिक डे होने पे एक बहुत ही अच्छा अवसर था हमारे फौजियों को लेके, और उस समय पे faug game को लॉन्च करना एक बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी काम भी बन गया था, क्योंकि ये हमारे देश के नौजवानों के ऊपर था और छब्बीस जनवरी से बेहतर कोई दिन यहाँ पे था भी नहीं। इसलिए कंपनी ने काफ़ी जल्दी इस गेम को लॉन्च कर लिया है और बहुत लोग इसे पबजी से कंपेयर कर रहे हैं। तो भाई मैं आपको पहले बता दूँ कि पबजी से गेम बनाने में काफ़ी बड़ी-बड़ी संस्थाओं का हाथ है, जैसे कि क्राफ्टन हो गया, टेंसेंट कंपनी का भी काफ़ी बड़ा हाथ है। ऐसे बड़े-बड़े कंपनीज में बड़े-बड़े टीम में नेटवर्क होते हैं, जिसके कारण गेम काफ़ी अच्छा बनता है। लेकिन एनकोर कंपनी जो हमारी इंडियन कंपनी है, इसमें काफ़ी लिमिटेड टीम है और उस लिमिटेड टीम ने बहुत ज़्यादा लिमिटेड टाइम में इस गेम को बनाया है और बहुत ज़्यादा लिमिटेड टाइम में इसको बनाने के बाद में बहुत ही जल्दी इसे लॉन्च भी कर दिया कि छब्बीस जनवरी का जैसा मौका इनको बार-बार नहीं मिलने वाला था और इसलिए इन्होंने इस गेम को लॉन्च कर लिया है। और जब आप इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए जाओगे प्ले स्टोर में तो उसके नीचे ये डायरेक्टली लिखा हुआ रहता है कि ये अभी अर्ली स्टेज पे है और बहुत सारे डिवाइस पे ये इनकम्पेटेबल भी है। बहुत सारे डिवाइस जो इसे डाउनलोड नहीं कर पा रहे प्ले स्टोर से, लेकिन बहुत सारे डिवाइस ऐसे भी जो इसे डाउनलोड कर पा रहे हैं और वो खेल भी पा रहे हैं। कल के दिन काफ़ी सारे इशूज़ आ रहे थे इसको लेके, इसका सर्वर का प्रॉब्लम आ रहा था, बार बार ये क्रैश हो रहा था। वो इसलिए हो रहा था क्योंकि बहुत सारे लोग इसे एक साथ डाउनलोड करने के लिए जुड़ गए थे और उस कंडीशन में इसके जो सर्वर्स है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन चले गए थे, इसलिए वहाँ पे आपको एक्सपीरियंस था वो काफ़ी ज़्यादा ये कम कर रहा था। लेकिन अभी के टाइम पे सर्वर काफ़ी तगड़े हो गए हैं। आज आप इस गेम को डाउनलोड करके खेलोगे तो यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। बात कर लेते हैं, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ये गेम बेकार है और बहुत सारे लोग इसे पबजी से कंपेयर कर रहे हैं। तो मैंने आपको बताया कि पबजी से आपको इसे कंपेयर क्यों नहीं करना है, क्योंकि पबजी एक बहुत ही बड़ी संस्था हो जाती है। हाँ, ये पबजी के कंपेरिजन में नहीं है, लेकिन भाई आप पबजी से इसे कंपेयर ही क्यों करते हो? भाई ये इंडियन गेम है और हमारे सोल्जर्स की जर्नी पे हमारा बेस्ट है, इसे एक अलग गेम समझो ना यार, क्यों पबजी से आप इसे कंपेयर करते हो? और बहुत लोग बोल रहे हैं कि ये गेम बेकार है। हाँ भाई, आप लोग बेकार बोलोगे क्योंकि आपको इसमें उस लाइक का कुछ भी देखने को नहीं मिला जो आपको पबजी में देखने को मिलता है। और उनको मैं गलत भी नहीं मानता क्योंकि पबजी बैन होने के बाद में एक ही होप बची थी हमारी, वो थी फौजी। लेकिन फौजी वैसा नहीं उतरा है क्योंकि हमने उसे फौजी को ही हमने पबजी का रूप दे दिया था और मन ही मन हमने ठान लिया था कि फौजी जो है वो पबजी जैसा ही होने वाला है। काफ़ी सारी चीज़ें हमें फौजी में पबजी जैसी देखने को मिल जाएगी और ये एक बिल्कुल फेक होप थी हमारी, हमें इसे पहले से ही इसे एक अलग गेम की तरह एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया है और इसी कारण से आज बहुत लोग इसे रोस्ट भी कर रहे हैं। लेकिन गाइस मैं बता दूं कि जो लोग इसे बेकार कह रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि भाई इतना आसान नहीं होता है गेम को बनाना।
गेम की कोडिंग करना, इनकोडिंग करना काफ़ी मेहनत वाला काम है और एनकोर कंपनी ने बहुत ही कम टीम होने के बाद भी इसे काफ़ी कम समय में इसे बनाया है और अर्ली स्टेज पे होने के कारण भी इसमें ग्राफिक्स है, इसमें जो आपको एनिमेशन देखने को मिलता है, इसमें जो फाइट स्किल्स है, भाई मैं तो उसका कायल हो गया। जब ये फाइट करता है तो इसके जो मूव्स है वो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा सही लगे और जब मैंने इस गेम को खेला तो मुझे बहुत ज़्यादा मजा आया उसे हाथ से मारने में भी, क्योंकि इसकी जो स्किल्स थी, इसकी जो टेक्निक्स थी, उसकी जो मूवमेंट्स थी, इसकी जो फाइट करने की टेक्निक थी, वो भाई मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। और लिटरली इस गेम में आपको कोई भी गन वगैरह फिलहाल देखने को नहीं मिलेगा। मैप भी अभी एक ही अनलॉक हुआ है गैलवान वैली वाला, तो उसमें भी काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट की जरूरत है, लेकिन फिलहाल अभी के टाइम पे वहाँ पे आपको चाकू देखने को मिल जाएगा, एक हथियार देखने को मिल जाएगा, जिसके कारण आप उसमें फाइट ले सकते हैं। और लिटरली इसकी जो स्टोरी वो बेस्ट है कि हमारे नौजवान की जो टोली है उसे दुश्मनों ने कैद कर लिया है और हमारे जो एक फौजी है अपनी फौजियों की टीम को छुड़ाने के लिए दुश्मनों से लड़ फिरते हैं और उनके रास्ते में काफी सारे दुश्मन आते हैं उनका रास्ता रोकने के लिए, लेकिन वो उनसे लड़ के अपने जो साथी होते हैं उनको वो बचा लेते हैं। और हाँ बहुत लोग कह रहे हैं कि भाई अगली जो पार्टी होती है वो मारती ही नहीं है, तो ऐसा नहीं है। अभी ये गेम अर्ली स्टेज पे है, अभी आप एकदम ब्रांड न्यू प्लेयर हैं, तो अभी के टाइम पे आपको ऐसा कोई भी गेम नहीं होगा जो आपको इनिशियली एकदम एक्सट्रीम प्लेयर्स वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। अभी फिलहाल टेस्टिंग लेवल पे है तो वहाँ पे आपको थोड़े बॉट लेवल के ही जो प्लेयर्स है वो देखने को मिल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि वो आप पर हमला नहीं करते, आप पर हमला करते हैं, लेकिन जैसे जैसे ये अर्ली स्टेज से हटता जाएगा, यहाँ पे काफ़ी सारे अपडेट्स आते जाएंगे, बग्स को फिक्स किया जाएगा और थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट किया जाएगा। तो यहाँ पे आपको गन भी इंट्रोड्यूस कराया जाएगा, यहाँ पे आपको नए मैप भी इंट्रोड्यूस कराया जाएगा, इसमें आपको कैरेक्टर भी काफ़ी सारे देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे डेवलप होगी। और इनिशियल स्टेज पे भी मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा सही लगा है, भले गेम कैसा भी हो, कितना भी लंबा हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता भाई, ये गेम इंडियन है तो मैं से मेरा तो दिल से इसको सपोर्ट है। और बहुत लोग बोल रहे हैं कि ये गेम बेकार है, तो मुझे किसी भी पॉइंट से ये बेकार नहीं लगा है। बीच बीच में ये वीडियो गेम वाली भी फीलिंग दे देता है, यहाँ पे आपको जो एनिमेशन देखने को मिलता है, प्लस इसमें जो हिंदी आपको लैंग्वेज देखने को मिलती है, वो भाई जब मैं सुनता हूँ तो भाई मेरे हाथों में घुस पिंपल्स आ जाते हैं, क्योंकि मुझे फील देता है परफेक्ट इंडियन होने का। आप ही बताओ यार, कितने ऐसे गेम है जहाँ पे हिंदी लैंग्वेज का यूज़ किया गया है, बहुत ज़्यादा रेयर है। लेकिन फौजी को जब मैंने देखा और इसकी जो हिंदी मैंने लैंग्वेज सुना और इसमें जो एनिमेशन देखा मैंने वीडियो का, उसके बाद में मुझे भाई इसमें कोई भी डाउट देखने को नहीं मिला। इतने कम समय में भी इतने अच्छी इसमें एनिमेशन देखने को मिले, इतने अच्छे इसमें कैरेक्टर की वॉइस देखने को मिली, काफ़ी अच्छी तरीके से हिंदी में जब बोलता है तो मेरे तो एकदम रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। बाकी जिन लोगों को ये पसंद नहीं आया तो भाई आप जाके पबजी खेलो, आपके लिए पबजी ही है, फौजी गेम आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। आप जैसे लोग हमारे इंडिया को सपोर्ट भी नहीं कर सकते। और गाइस मैं बता दूं कि इस गेम में आपको बहुत ज़्यादा लिमिटेड चीज़ें देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको ना ही फेसबुक ना ही जीमेल से लॉगिन करने को देखने को मिल जाएगा। आप सिंपली इसमें अपना यूजर नेम क्रिएट करके इसे लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको स्टोर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। स्टोर में भी यहाँ पे आपको काफ़ी लिमिटेड चीज़ें देखने को मिल जाएगी। सूट वगैरह को आप बाय कर सकते हो और यहाँ पे क्लियरली लिखा है, जैसे कि एनकोर कंपनी ने कहा था कि faug game launch होगा तो हम इसमें ट्वेंटी परसेंट अपने जो सैनिक हैं उनकी संस्थाओं को डोनेट कर देंगे, तो वो एकदम सही बात है। अभी आप जैसी स्टोर पर जाओगे तो अगर आप कुछ परचेस करोगे तो उसका बीस फौजियों की संस्था को वो डेफिनेटली दे देगा, क्योंकि वह क्लियरली वहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये सपोर्टेबल नेचर मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है इस गेम के बारे में। बाकी मैं मानता हूँ कि ये गेम उतना प्लेबल नहीं है, लेकिन फिर भी ये गेम इंडियन है तो मैं इसे दिल से सपोर्ट करूँगा, क्योंकि हम जैसे लोग इसे सपोर्ट नहीं करेंगे तो यार कौन करेगा। और अगर हम जैसे लोग इसे सपोर्ट नहीं दिखाएंगे तो और जो गेम आने वाले हैं हमारी इंडिया की तरफ से वो खुद ब खुद डिमोटिवेट हो जाएंगे और हमारे इंडिया से जो आ सकता था वो भी नहीं आएगा। तो गेम कैसा भी हो प्लेबल है, मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है। तो भाई आप लोगों को भी इस गेम को सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि अगर आप इस गेम को सपोर्ट करोगे तो हमारे इंडिया में और भी गेम आएंगे और हमारे जो इंडियन गेम है वो बहुत सारे कंट्रीज़ में घूमेगा और हमारे जो इंडियन कल्चर है उससे काफ़ी अच्छी तरीके से रिलेट भी कर पाएगा और एक हमारे इंडिया का भी नाम होगा पूरी दुनिया में। और इंडिया बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है तो हमें इसे सपोर्ट करना चाहिए। फौजी को पबजी से कंपेयर बिल्कुल भी मत करो, इसे एक अलग गेम की तरह देखो और एक इंडियन गेम है इसलिए इसको सपोर्ट भी करो। मेरा तो यही मानना रहेगा, बाकी आपका जो डिसीजन रहेगा वो आप ही का रहेगा। मेरा काम था आपको बताना, बाकी मेरा सपोर्ट तो फुल है इस गेम के साथ में, आपका सपोर्ट है या नहीं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, अगर हाँ आप इस गेम को सपोर्ट करना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और नए हो तो Subscribe करके ही जाना, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a good day.
15 जून दोपहर दो बजे गलवान घाटी, हिमालय की ऊंचाइयों पर भारतीय सीमा का एक सुदूर वीरान इलाका।